नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूँ विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में सबसे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। भारत इजराइल के बीच आने वाले हफ्तों में चलेगा एंटी कोविड को-ऑपरेशन। आवाज सुनकर कोरोना संक्रमण का पता लगाने वाली तकनीक पर होगा काम। अमेरिका भारत व्यापार परिषद के इंडिया आइडियाज समिट का हुआ आयोजन। पीएम मोदी ने विकास के एजेंडे में गरीब और कमजोरों को शामिल करने पर दिया जोर। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ आज की बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। corona testing kit को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। दरअसल इजरायली दूतावास ने बयान जारी करते हुए कहा कि आने वाले हफ्तों में इजराइल के विदेश, रक्षा और स्वास्थ्य मंत्रालयों के नेतृत्व में भारत इजरायल एंटी कोविड 19 cooperation चलाया जाएगा। भारत में कोरोना मामले को देखते हुए सरकार अब टेस्टिंग पर जोर दे रही है। इजराइल की एक टीम के सहयोग से देश में 30 सेकंड में परिणाम देने वाले रैपिड टेस्टिंग किट पर काम हो रहा है। 23 जुलाई को इजरायली दूतावास ने यह जानकारी दिया कि यह टीम भारत आ रही है। इजरायली रक्षा मंत्रालय का उच्च श्रेणी का अनुसंधान एवं विकास दल तेल अवीव से स्पेशल फ्लाइट के जरिए नई दिल्ली पहुंचेगा। भारत के बाजार में इस किट के विकास और उत्पादन से इन इजरायली प्रौद्योगिकी का कम लागत पर बड़े पैमाने पर उत्पादन होगा और इसे तीसरे देश को भी बेचा जा सकता है। भारत अभी तकरीबन 10 लाख कोविड 19 के मामलों का सामना कर रहा है और अपने अस्पतालों को अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी उपलब्ध कराना चाहता है। ये इजरायली वैज्ञानिक अपनी चार तकनीकों के साथ भारत आ रहे हैं, जिसमें दो कोविड 19 जांच के लिए और एक तकनीक किसी व्यक्ति की आवाज़ सुनकर बता सकती है कि वह कोरोना संक्रमित है या नहीं। वहीं चौथी तकनीक एक वायरस डिटेक्टर है जो सांस के नमूने पर रेडियो तरंगों का प्रयोग करता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में अमेरिका भारत व्यापार परिषद यानी यूएसआईबीसी के इंडिया आइडियाज समिट को संबोधित किया। इसकी मेजबानी अमेरिका भारत व्यापार परिषद ने किया। इस साल इसकी थीम बेहतर भविष्य का निर्माण रखा गया। दरअसल इस समिट का आयोजन हर साल यूएसआईबीसी के जरिए भारत और अमेरिका की आर्थिक भागीदारी और द्विपक्षीय संबंधों के महत्व को उजागर करने के उद्देश्य से किया जाता है। 21 और 22 जुलाई को आयोजित इस समिट के दौरान कई सत्रों को आयोजित किया गया, जिसमें राजनेताओं, राजनयिकों, विद्वानों और व्यापारिक कंपनियों के वरिष्ठ अधिकारियों को अपने विचार और राय साझा करने के लिए आमंत्रित किया गया। समिट को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विकास के एजेंडे में गरीबों और कमजोरों को शामिल करने की आवश्यकता पर जोर दिया और कहा कि ईज ऑफ लिविंग की तरह ही ईज ऑफ बिजनेस भी महत्वपूर्ण है।
प्रधानमंत्री ने यह भी कहा कि आत्मनिर्भर भारत के जरिए भारत एक समृद्ध और सशक्त दुनिया बनाने में अपना योगदान दे रहा है। गौरतलब है कि यूएसआईबीसी अमेरिका और भारत के बीच एक प्रमुख व्यवसाय संगठन है, जिसकी स्थापना साल 1975 में की गई थी। भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय व्यापारिक संबंधों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ही इसका गठन किया गया। एक आंकड़े के मुताबिक अमेरिका लगातार दूसरी बार वित्तीय वर्ष 2019-20 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार बना रहा। यह साझेदारी दोनों देशों के बीच बढ़ते आर्थिक संबंधों को दर्शाता है। और अब अंत में चलते चलते छोटी लेकिन महत्वपूर्ण खबरों पर एक नजर। भारत ने हाल ही में अपनी स्वदेशी विकसित anti tank guided missile Dhruvastra का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है। इस मिसाइल का परीक्षण ओडिशा के चांदीपुर के परीक्षण रेंज के लॉन्च पैड से किया गया। इस परीक्षण में मिसाइल ध्रुवास्त्र ने वह सारे पैमाने पूरे किए जो वैज्ञानिकों ने उम्मीद किया था। मिसाइल की ट्रैकिंग और मारक क्षमता दोनों ही बहुत सटीक और बेहतर हैं। आपको बताते चलें कि डीआरडीओ द्वारा विकसित ध्रुवास्त्र एक हेलीकॉप्टर से लॉन्च होने वाला एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल यानी एटीजीएम है। यह नाग और हेलिना का विकसित हेलीकॉप्टर संस्करण है जो कई विशेषताओं से लैस है। इस मिसाइल से दुश्मन बंकरों, बख्तरबंद वाहनों और युद्धक टैंकों को हवा से मारकर नष्ट किया जा सकता है। भारत में प्रत्येक वर्ष 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी दिन साल 1927 में इंडियन प्रसारण कंपनी ने बम्बई स्टेशन से रेडियो प्रसारण की शुरुआत किया था। साल 1927 में मुंबई और कोलकाता में निजी स्वामित्व वाले दो ट्रांसमीटरों से प्रसारण सेवा की शुरुआत किया गया था, लेकिन साल 1930 में सरकार ने इसे अपने नियंत्रण में ले लिया और भारतीय प्रसारण सेवा के नाम से उन्हें प्रसारित करना शुरू कर दिया। साल 1936 में इसका नाम बदलकर ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया और फिर उन्नीस सौ सत्तावन में इसे आकाशवाणी के नाम से पुकारा जाने लगा। ऑल इंडिया रेडियो भाषाओं की संख्या के मामले में दुनिया के सबसे बड़े प्रसारण संगठनों में से एक है। इसके देश भर में 413 से ज़्यादा स्टेशन और इसकी पहुंच देश के तकरीबन 99 परसेंट हिस्से में है। इसका प्रसारण 23 भाषाओं और 146 बोलियों में किया जाता है। हाल ही में बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद ने रोजगार देने में मदद करने के लिए प्रवासी रोजगार एप्लीकेशन लॉन्च किया। यह एप्लीकेशन नौकरियों को खोजने और विशिष्ट नौकरी प्रशिक्षण कार्यक्रमों की पेशकश करने के लिए सभी आवश्यक जानकारी प्रदान करता है। सोनू सूद लॉकडाउन के दौरान प्रवासी श्रमिकों को उनके घरों तक पहुंचाने में भी मदद कर रहे हैं। यह ऐप सही नौकरी के अवसर खोजने के लिए श्रमिकों के लिए एक मंच के रूप में कार्य करेगा।
यह एप्लीकेशन नौकरियों को खोजने के लिए सभी आवश्यक लिंकेज और जानकारी प्रदान करेगा। इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर 500 से भी ज़्यादा कंपनियों के लिंक हैं जो परिधान, निर्माण, हेल्थ केयर, बीपीओ, ऑटोमोबाइल और ई कॉमर्स से संबंधित हैं। साथ ही एक टोल फ्री नंबर भी लॉन्च किया गया है जो 24 घंटे और सातों दिन काम करेगा। भारत सरकार की परियोजना जल जीवन मिशन के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 23 जुलाई को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मणिपुर जल आपूर्ति परियोजना की आधारशिला रखा। इस परियोजना के तहत मणिपुर के ग्यारह बस्तियों तक 1.4 लाख घरों में पानी पहुंचाने के लिए तकरीबन 3000 करोड़ रुपए की धनराशि खर्च किया जाएगा। आपको बताते चलें कि केंद्र सरकार ने साल 2024 तक ग्रामीण भारत के हर घर में सुरक्षित, पर्याप्त और साफ पेयजल उपलब्ध कराने के लिए जल जीवन मिशन की शुरुआत किया है। इसमें पानी के लिए जन आंदोलन की पहल किया गया है ताकि पानी को प्रत्येक व्यक्ति की प्राथमिकता बनाया जा सके। भारत में करीब 20 करोड़ घर हैं, लेकिन केवल 24 प्रतिशत घरों में ही पाइप के जरिए स्वच्छ जल उपलब्ध है। इस मिशन के तहत लगभग 15 करोड़ घरों में पाइप से पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के इतिहास में यह पहली बार होगा जब पचहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा का वर्चुअल आयोजन किया जाएगा। इसकी पचहत्तरवीं सत्र की शुरुआत 15 सितंबर से होगा। इसमें विश्व भर के नेताओं के पूर्व में रिकॉर्ड किए गए भाषण को प्रसारित किया जाएगा। इस बार इस बैठक में उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन भी पहली बार भाग ले सकते हैं। आपको बताते चलें कि हर वर्ष दुनिया भर के नेता न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय में मिलते हैं ताकि विश्व भर में चल रहे मुद्दों पर बहस किया जा सके, लेकिन कोविड 19 की वजह से ऐसा संभव नहीं हो पाएगा। इसलिए इस बार वर्चुअल आयोजन कराने का फैसला किया गया। भारत और मालदीव ने राजधानी माले में आपातकालीन चिकित्सा सेवाओं के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता कई लघु और मध्यम परियोजनाओं में से एक है, जिसके तहत भारत अपने पड़ोसी देशों के लिए लगभग दो करोड़ अमेरिकी डॉलर का अनुदान उपलब्ध करा रहा है। इस समझौते से आपातकालीन चिकित्सा सेवा इकाई से आपात स्थिति में भी बेहतर देखभाल और सहायता मिलेगी। दोनों देशों ने यह भी कहा कि इस समझौते से विशेष तौर पर गंभीर संकट के समय स्वास्थ्य सुविधाओं और आपदा प्रबंधन के बीच सहयोग और बेहतर होगा। भारतीय वायुसेना का कमांडर सम्मेलन 22 से 24 जुलाई के मध्य हो रहा है। इस सम्मेलन का विषय अगले दशक में भारतीय वायुसेना है। इस सम्मेलन में भारतीय वायुसेना के अगले दशक में संचालन क्षमता बढ़ाने की कार्य योजना पर चर्चा होगी।
काकरापारा परमाणु बिजली संयंत्र के तीसरे रिएक्टर के ए पी पी थ्री की शुरुआत 22 जुलाई को कर दिया गया। इसकी क्षमता 700 मेगावाट की है। देश के इस सबसे बड़े रिएक्टर का निर्माण मेक इन इंडिया पहल के तहत किया गया, जो घरेलू डिजाइन पर आधारित रिएक्टर है। सबसे अच्छे सेफ्टी फीचर वाला यह reactor mark four type category का उपकरण है, जो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर्स यानी P H W R design का एक सबसे अच्छा नमूना है। यह स्टीम जनरेटर से लैस है, जिसका वजन तकरीबन 215 टन के करीब है। आपको बता दें कि काकरापारा एटॉमिक पावर स्टेशन यानी के ए पी एस गुजरात के सूरत में ताप्ती नदी के किनारे स्थित है। पूर्णतः भारत द्वारा निर्मित 700 मेगावाट वाले इस प्लांट का विकास nuclear power corporation of India यानी एन पी सी I L ने किया। इसमें 220 मेगावाट के दो और प्लांट के ए पी पी वन और के ए पी पी टू हैं। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संस्थान यानी डी आर डी ओ ने भारतीय सेना के लिए एक ड्रोन का निर्माण किया है। स्वदेश निर्मित इस ड्रोन का नाम भारत रखा गया है। यह ड्रोन ऊंचाई वाले इलाकों और पहाड़ी क्षेत्रों की निगरानी में बेहद सटीक निगरानी करता है। भारत चीन सीमा विवाद को देखते हुए इस ड्रोन को पूर्वी लद्दाख के पास वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एल ए सी पर ही निगरानी के लिए रखा जा रहा है। आपको बताते चलें कि भारत ड्रोन को डी आर डी ओ के चंडीगढ़ स्थित प्रयोगशाला में विकसित किया गया। भारत ड्रोन दुनिया के सबसे चालाक, मुस्तैद, फुर्तीला और हल्के सर्विलांस ड्रोनों में से एक है। यह ड्रोन इस तरकीब से बनाया गया है कि इसे रडार की पकड़ में लाना असंभव है। यह छोटा लेकिन ताकतवर ड्रोन है। फिलहाल 8 पी एम न्यूज के इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए Target WITH alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।